दोस्तो आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबा दें क्यूंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला प्रेल ाज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि जो ंमारी जो लोहे की कील होती है उसे किस तरह से तयार किया जाता है और उसमें जो रॉ मटेल होता है वो क्या क्या यूज होता है दोस्तों रोमटेल के बारे में मैं आपको थोड़ा बता देता हूं जैसे कि आप फोर्टू में देख रहे हैं कि यह तार होता है इस तार को बोलते हैं जो मेरे के किल हैं जो सभी प्रकार की जो किल हाती है खिस तरह में एस वीडियो में आपको और लिफोड़ियो वीडियो में दिख न हिए की जो हमारी की रहो कैसे बनेगी तो ये देखें मशीन का ये सेंटर आप देख रहे हैं यहाँ से जो कील का है है वह तयार और जो नीचे के तो मैं आपको इसमें पूरी वीडियो में दिखाने बादा हुझ कि सतर्व एसका कि स्की वर्किंग और किस तरह से जो हमारी कील है अब उसमें काफी तरह की और बहुत सारी कील बना सकते हैं आप इसमें 5-7-1-2-5-3-6-3 इस तक की कील आसानी से बना सकते हैं यह मशीन में बस आपको इस तरह वायर को लगा देना है और वायर को जब आप लगा देंगे तो मशीन अपना वर्किंग करना स्टाट कर देगी और जो हमारी कील है जैसे कि फोटो में देख रहे हैं कि हमारी तरह से बनके तयार है तो वीडियो में की में आप बन करके तयार हो रही तो स्पीट तो हम अपने कॉडन कम और भड़ा भी सकते और अब किस्तर हैं से इसे में निकल निखले तयार हो जाती है जोवी तरह킨 है इसेróट घंज हुआ है यह दाइ इंच तीन इंच का साइड है आप इसमें एक इंच पॉन इंच जो वायर की थिक्नेस रखनी है आपको छोटे या बड़े साइच की तो आप अपने असाफ से इसकी वायर की थिक्नेस की साइड कर सकते हैं तो फ्रेंड्स अगर यह आप मशीन खरीदना चाह सकते हो और कंपनी से डिर्क बात करके सारे जानकारी कर सकते हो तो थैंक्यू फ्रेंड्स किसी और वीडियो में मुलाकात होगी थैंक्स फॉर वाचिंग